हाँ दोस्तो विश्णोई के आग के नीचे लगी चोट तो गोतम गंभीर तो हरान थे इस साथ ही सिर्लंका के फैंस भी रवी विश्णोई के चोट को देखकर काफी परसान दिखें जिया दोस्तो दरसल यह सब कुछ आज उस समय हुआ जब सिर्लंका खिला पहले टी 20 मैंच म भी उनकी पहली गेद केंच लेगने के चक्कर में विश्णोई ड्राइब लगा कर केंच करने कोशित की लेकिन गेद उनके हाथ से छिड़ेपने के बार जमीन पर उच्छल कर सीधा उनकी आँक के नीचे चाकर लगी और उसी समय वहां से खुन निकलने लगा और बाहर लगने के बार भी ना सिर्फ गेद बाजी की बल्कि आखरी गेद पर शिलंका का पिकेट भी चटकाया है